आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
12 से 18 साल वालों के लिए एक और वैक्सीन, बायोलॉजिकल ई के टीके कॉर्बोवैक्स को डीसीजीआई ने दी मंजूरी। कर्नाटक में बजरंग दल के कार्यकर्ता की हत्या मामले में तीन गिरफ्तार, शव यात्रा के दौरान भारी बवाल, धारा 144 लागू। 15 मार्च से शुरू हो सकती है नियमित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें, 28 फरवरी तक लागू है प्रतिबंध। समुद्र की सुरक्षा बरकरार रखने में काफी सफल रही नौसेना, राष्ट्रपति कोविंद ने की सराहना। विधानसभा चुनाव से पहले मणिपुर में बम विस्फोट, दो जवान घायल। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे विश्वसनीय चैनल प्राइम टीवी। तो चलिए रुक करते हैं यूपी की खबरों की ओर, जहां रायबरेली के ऊंचाहार विधानसभा में प्रचार के आखिरी दिन पहुंचे यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने जनसभा को संबोधित करते हुए भाजपा सरकार पर जमकर हमला बोला। इस दौरान अखिलेश यादव ने कहा कि मैंने पहला, दूसरा और तीसरे चरण का मतदान देखा है। तीनों चरणों में समाजवादी पार्टी जीत रही है, जबकि लखनऊ के एक सम्मानित अखबार ने योगी का नाम बदलकर बुलडोजर बाबा रख दिया है। आगे पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि समाजवादी पार्टी सरकार बनने पर हर विधानसभा में ट्रॉमा सेंटर का निर्माण किया जाएगा, साथ ही पुरानी पेंशन बहाल कर दी जाएगी। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव रायबरेली सुल्तानपुर में जनसभा को संबोधित करने के बाद अमेठी पहुंचे। इस दौरान अखिलेश ने जगदीशपुर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम योगी पर तंज कसते हुए कहा कि अब तो गोरखपुर में भी ये गीत चल रहा है कि लौट के आजा मेरे मीत। आगे अखिलेश ने कहा कि बाबा मुख्यमंत्री का काम है उद्घाटन का उद्घाटन करना और शिलान्यास का शिलान्यास करना। खबर फतेहपुर से है, जहां प्रचार के आखिरी दिन जहानाबाद सीट से बसपा प्रत्याशी और पूर्व विधायक आदित्य पांडे ने क्षेत्र के कई मार्गों से एक भारी भरकम जुलूस निकाला। वहीं इस दौरान कांग्रेस प्रत्याशी कमला प्रजापति ने भी एक लंबे काफिले के साथ विधानसभा के विभिन्न मार्गों से रोड शो भी किया, जबकि भाजपा प्रत्याशी और पूर्व मंत्री राजेंद्र सिंह पटेल ने जहां कस्बा बकेवर में एक जनसभा को संबोधित किया, तो वहीं उन्होंने जहानाबाद से चौडगरा रोड और बकेवर से खजुहा रोड में रोड शो करके अपना दमखम दिखाने की पूरी कोशिश की है।
बसपा, कांग्रेस, भाजपा समेत कई प्रत्याशियों ने रोड शो करके अपना दमखम दिखाने की पूरी कोशिश की है। खबर औरैया से है, जहां टूरिस्ट बस में किराए को लेकर विवाद हो गया। आपको बता दें कि एक युवक दिल्ली जाने के लिए खड़ा था, जिससे बस कलेक्टर से कुछ कहा सुनी हो गई। इतने में कंडक्टर ने अपने मालिक को बुलाया, जिससे मालिक ने किसी एक की नहीं सुनी और अपनी गाड़ी तेज गति से भगा दी, जिससे सुबोध युवक के पैर पर बस चढ़ गई। युवक को सैफई रेफर कर दिया गया है। तो वहीं मौके पर पहुंचे थाना अध्यक्ष राम सहाय पटेल ने लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया। इस दौरान उन्होंने कहा कि दोनों लोगों की तहरीर के आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
घटना ये हुई है कि मेरा भाई दिल्ली जा रहा था बस से, उसमें कुछ किराए की वजह से थोड़ा बहुत झगड़ा हुआ।
कौन सी बस थी?
बस थी प्राइवेट जो दिल्ली जाती है, सुमित पैनियर नाम बस से पड़ा है।
हाँ। हाँ फिर क्या हुआ?
उन्होंने यहाँ पे अरवा ब्लाक के पास उसको उतारा, बस से टक्कर मारी।
हम्म।
बस से जब ज़्यादा टक्कर नहीं चोट रही है, उसके बाद उन्होंने अपने मालिक को बुलाया, उससे गोली चलवाई, उसके गोली लगी और गोली लगने के बाद उन्होंने चार पहिया की गाड़ी ऊपर चढ़ा के दोनों पैर तोड़ दिए हैं। और हमारी पुलिस यहाँ एफ आई आर लिख नहीं रही है। पुलिस बोल रही कि गाड़ी हम दिल्ली भेज दो, गाड़ी गाड़ी छोड़ दो।
गाड़ी छोड़ो।
तुमने थाना अरवा कटरा को सूचना दी क्या?
हमने सूचना दी, पुलिस मौका पे आई, पुलिस तो ये कह रही गाड़ी भेज दो, बाकी हम देखते देख लेंगे।
देख लेंगे। बाकी हम देख लेंगे।
और हमने जब ज़्यादा कहा तो बोले अभी हम तुमको थाने में ले चलते।
तो आपको बता दें कि औरैया में जहां एक टूरिस्ट बस में मामूली विवाद के चलते एक युवक के दोनों पैर फ्रैक्चर हो गए, जिसके बावजूद पीड़ितों ने आरोप लगाया कि पुलिस ने इस मामले पर उनकी शिकायत नहीं दर्ज की है, जबकि थाने से पीड़ित पक्ष को भगा भी दिया गया है। तो आपको बता दें कि युवक का बस कंडक्टर से किराए को लेकर विवाद हुआ था और यह विवाद इतना बढ़ गया कि युवक के दोनों पैर तक फ्रैक्चर हो गए। बल्कि इस मामले में पुलिस पर कार्रवाई नहीं करने का आरोप भी लगाया गया है। पीड़ितों ने बताया कि पुलिस ने इस मामले पर कोई कार्रवाई नहीं की, बल्कि पीड़ित पक्ष को थाने से भगा दिया। इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए औरैया से हमारे संवाददाता अमित शुक्ला जुड़ चुके हैं। तो अमित जी, इस मामले पर पुलिस ने अब तक क्या कुछ कार्रवाई की है?
जी बिल्कुल मैम, बताना चाहूँगा कि रात करीब बस बैठाने की वजह से सवारी लड़ाई हुई दोनों पक्षों में और इसके बाद कंडक्टर ने अपने मालिक को फोन करके सूचना दी गई, जिससे मालिक तुरंत अपनी फोर व्हीलर गाड़ी से आए और दोनों लोगों के बीच काफी विवाद रहा। वहीं गांव वालों ने आरोप लगाया कि बस मालिक ने गाड़ी बैक करके दोबारा उसके ऊपर चढ़ा दी।
पीड़ित पीड़ित पक्ष के मुताबिक पुलिस ने इस मामले पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है, तो क्या ये मामला अभी अधिकारियों तक पहुंच गया है?
वहीं हाँ, वो आला अधिकारी तक मामला पहुंच चुका है और थाना अध्यक्ष राम साहेब पटेल ने बताया कि जांच कर कार्रवाई की जा रही है।
तो मतलब बस कंडक्टर पर अभी तक कोई कार्रवाई की गई है या नहीं?
अभी नहीं, अभी कोई कार्रवाई नहीं हुई।
धन्यवाद अमित शुक्ला इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो आपको बता दें कि अभी तक पुलिस ने इस मामले पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है, जबकि अधिकारियों ने ऐसा आदेश जारी किया है कि इस मामले की पूरी जांच पड़ताल के बाद ही कार्रवाई की जाएगी। खबर फतेहपुर से है, जहां चौथे चरण में चुनाव होना है, जिसको देखते हुए जिला निर्वाचन अधिकारी और पुलिस अधीक्षक ने फतेहपुर में ड्यूटी में लगे सभी सिविल और जनपदीय पुलिस के अधिकारियों को ब्रीफ करते हुए चुनावी संबंधित जरूरी दिशा निर्देश दिए। वहीं मौके पर अपर पुलिस अधीक्षक समेत अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। तो आपको बता दें कि फतेहपुर में चौथे चरण में मतदान होना है, जिसको देखते हुए प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है, ताकि जनपद में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न हो चुक हो सके। गाजीपुर में स्टैटिक सर्विलांस टीम द्वारा वाहन चेकिंग के दौरान तीन लाख पचास हजार रुपए बरामद किए गए। गौरतलब है कि चुनाव के समय पचास हजार रुपए से अधिक लेकर यात्रा करने पर आचार संहिता के उल्लंघन की श्रेणी में आता है, जिसको लेकर थानाध्यक्ष ने बताया कि जब्त धनराशि पर जवाब के लिए आरोपी को एक सप्ताह का समय दिया गया है। तो आपको बता दें कि चेकिंग के दौरान पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने एक गाड़ी से कैश जब्त किया है।
डेली रूटीन के तहत हम यहाँ बॉर्डर पे सिधौना चेकिंग कर रहे थे गाड़ियों का, नकदी, अन्य शराब, अन्य सब में। इसमें एक गाड़ी नंबर के सामने आपका दिख रहा है इक्कीस इक्कीस साठ ए एम अड़तीस जीरो सात। उनमें से हम साढ़े तीन लाख रुपया नगद मिला। जो गाड़ी के मालिक थे उनको मैंने जब मांगा कि भाई साढ़े तीन लाख का हिसाब आप कहाँ से ला रहे हैं, उन्होंने कहा कि हमारा पैसा हम ला रहे हैं बनारस से। उन्होंने कहा कि कहाँ से लाए हैं, तो हिसाब नहीं दिए। हिसाब नहीं देने की वजह से जो नियमानुसार कार्रवाई हुई सीज करने की, वो हम सीज किए। इनको एक हफ्ते का मौका दिए हम कि एक अपना डिटेल अगर कहीं से निकाले हो तो ला के दिखा दीजिए और ये ट्रेजरी बना गाजीपुर से अपना हिसाब दे के पैसा वापस ले सकते हैं। अगर ये नहीं देते हैं फिर आगे की जो भी नियमानुसार कार्रवाई होगा।
मथुरा के छाता कस्बा शेरगढ़ के कोली मोहल्ला में एक युवती की शादी थी। वहीं शादी में कस्बे में बरसों से रह रहे किन्नरों ने शादी में जाकर युवती को भात पहनाया, जबकि इस कार्यक्रम के बारे में शेरगढ़ किन्नर समाज के अध्यक्ष तमन्ना किन्नर ने बताया कि ये कार्यक्रम उनके द्वारा गांव में जगह-जगह जाकर बड़े घराने की शादियों से जो भी पैसे की उगाही होती है वो इस पैसे को इकट्ठा वो इस पैसे को इकट्ठा करके किसी न किसी कार्यक्रम के बहाने खर्च कर देते हैं।
तो आपको बता दें कि मथुरा में किन्नरों की सराहनीय पहल देखने को मिली, जहां किन्नरों ने एक गरीब परिवार की बेटी की शादी में जाकर उसको भात पहनाया। इस दौरान किन्नरों के अध्यक्ष ने बताया कि वो ये पैसे इकट्ठा करके किसी न किसी कार्यक्रम में खर्च कर देती हैं। खबर मथुरा से है, जहां गोवर्धन के तहसील परिसर के सामने केनरा बैंक के पास, जहां एक व्यक्ति से तीन लाख रुपए निकालकर बैग में रखकर बैंक के बाहर आया और अपना हेलमेट लेने के लिए जैसे ही व्यक्ति पीछे मुड़ा, बाइक पर रखे बैग को एक बच्चा तुरंत लेकर भाग निकला, जिसके बाद युवक ने हल्ला मचाते हुए भीड़ के जरिए बच्चे को पकड़ा, जबकि पकड़े गए बच्चे की उम्र महज आठ से दस साल के बीच बताई जा रही है। तो आपको बता दें, जहां एक तरफ प्रदेश सरकार लगातार बच्चों के लिए दुरुस्त शिक्षा की व्यवस्था कर रही है, वहीं मथुरा से ऐसी खबर सामने आ रही है जहां एक बच्चा तीन लाख रुपए लेकर भागता हुआ दिखाई दिया, जबकि पकड़े गए बच्चे की उम्र महज आठ से दस साल के बीच ही बताई जा रही है।
क्या नाम है आपका?
बलराम शर्मा, ग्राम पेरपुर।
कहाँ के रहने वाले हैं आप? अच्छा, क्या हुआ, क्या घटना घटी है, क्या मामला है?
वो बैंक में क्रेडिट कार्ड के पैसा निकाले और फिर जमा करने वहाँ में दो लाख और मिला के तीन लाख रुपया थे। हमारी एयरटेल की यहाँ दुकान है, वह दुकान पर हमने मोटरसाइकिल बैग खड़े करके हेलमेट निकाले, इतने में ही लेके भाग गए। बगल के दुकानदार ने कही, चाचा तुम्हारे बैग लेके भाग गए। जब दस बीस आदमी वहाँ से भगे, जब ही बैंक के आगे पकड़े पकड़े और बैंक केनरा बैंक से ही पैसा निकाले। बैंक वाले सब आगे, भाई प्रधान जी अभी आप गए थे यहाँ से पैसा न लेके कहा भयो? अरे मैं यार मैं हेलमेट निकाल गया, दो ही जगह धरी है इतने में ही।
अच्छा फिर?
फिर ऐसा किया कि मुसलमान में है नाम करीम तो हमने रख लिया आंटी फिर आधार कार्ड पे सुमित नाम।
अच्छा और?
और बाबा का नाम है मुस्ताक।
कहाँ का रहने वाला है तू?
ऐसे तो रहने वाले मथुरा में ऐसे झुग्गी लगा के रह रहे हैं और और रहने वाले हैं हम।
नहीं, तू बैग को लेकर के जा रहा था, किसने कहा तुझसे? कौन है तेरे संग में और कौन कौन लोग हैं?
हमारे संग कोई नहीं अंकल, एक लड़का था वो लेके गया था हमें नहीं।
है जहां विश्वनाथगंज विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी प्रशांत सिंह ने गांव-गांव में पहुंचकर नुक्कड़ सभा और डोर टू डोर कैंपेन के जरिए लोगों से संपर्क किया। इस दौरान उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि जो भी प्रत्याशी यहां आते हैं वो भोली भाली जनता को मूर्ख बनाते हैं और चले जाते हैं, जबकि यहां की निजी समस्याओं पर ध्यान नहीं देते हैं। इस दौरान उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि आप लोग हमें अपना आशीर्वाद दीजिए और हम जनपद का भरपूर विकास करेंगे।
तो आपको बता दें कि यूपी में लगातार लोकतंत्र का महापर्व यानी कि चुनाव जोरों शोरों से चल रहा है, जिसको लेकर सभी पार्टी के प्रत्याशी लगातार जनता से संपर्क कर रहे हैं। डोर टू डोर कैंपेन के जरिए विशाल जनसभा को संबोधित करके इसी कड़ी में कांग्रेस प्रत्याशी ने भी जनसंपर्क किया। प्रत्याशी प्रशांत सिंह ने जनता का समर्थन मांगते हुए लोगों से वोट देने की अपील की। इस दौरान बसपा प्रत्याशी ने कहा कि अगर वो चुनाव जीतते हैं तो वो जनपद का बराबरी से विकास करेंगे, जबकि जो भी अन्य पार्टी के नेता प्रतापगढ़ के जनपद में आते हैं वो भोली भाली जनता को बेवकूफ बनाते हैं। तो आपको बता दें कि लगातार चुनावों को लेकर सभी पार्टी के प्रत्याशी अपना जनाधार बढ़ाने के लिए लोगों के बीच जाकर उन, उनका समर्थन मांग रहे हैं। इसी कड़ी में कांग्रेस प्रत्याशी ने भी जनसंपर्क करके लोगों को अपने खेमे में लाने की भी पूरी कोशिश की है। तो आपको बता दें, जहां पूरे सूबे में इस वक्त कई दिग्गज नेता जनता के बीच जाकर जनता का समर्थन मांग रहे हैं, डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं, जनता को अपने खेमे में लाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं इसी कड़ी में प्रतापगढ़ में कांग्रेस प्रत्याशी ने भी जनता का समर्थन मांगा है।
ये गौरव कांग्रेस पार्टी ने दिया है विश्वनाथगंज को कि विश्वनाथगंज के बेटे को, जो कि मात्र 25 साल दो महीने का है, उसको प्रत्याशी बनाकर भेजा है। कांग्रेस पार्टी को पूरा विश्वास है कि विश्वनाथगंज का बेटा, विश्वनाथगंज के लोग अपने बेटे को पूरा आशीर्वाद देंगे। और रही बात विश्वनाथगंज की समस्याओं की, तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, विश्वनाथगंज पूरी तरीके से चारागाह बन चुका है। पिछले समय में आपने देखा कि जो भी जनप्रतिनिधि यहाँ से चुन के गए, उन्होंने एक काम जनता के हितों में नहीं किया। आप जैसे ही मुख्य रोड से लिंक रोड की तरफ बढ़ते हैं, गाँवों की तरफ बढ़ते हैं, गाँव की जो रोडें हैं, मुख्य रोडें हैं, वो पूरी तरीके से जर्जर व्यवस्था में है। आप कोई भी गाड़ी लेकर गाँव में घुस नहीं सकते हैं। आज के समय में जो स्थिति है, किसी भी ग्राम सभा में आप देखते हैं जल निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है। बरसात के समय में यहाँ का ग्रामीण पूरी तरीके से त्राही त्राही कर।
तो आपको बता दें कि कांग्रेस प्रत्याशी ने जनता के बीच जाकर जनता का साथ मांगा, साथ ही मौजूदा विधायक पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने क्षेत्र का कोई विकास नहीं किया है। इस दौरान उन्होंने जनता से कहा कि अगर वो इस विधानसभा चुनावों में जीतते हैं तो वो बराबरी से सभी वर्गों के लिए जनता का विकास करेंगे।
रायबरेली में प्रचार के आखिरी दिन ऊंचाहार विधानसभा से सपा प्रत्याशी डॉक्टर मनोज पांडे के काफिले में चल रही गाड़ियों से शराब की बोतलें और पैसा बरामद हुआ। इस दौरान सपा प्रत्याशी समेत उनके भाई गाँव में मतदाताओं को शराब व पैसे बांट रहे थे। तभी गाँव के लोगों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया। वहीं हंगामा इतना बढ़ गया कि सपा प्रत्याशी को अपनी गाड़ी तक छोड़ के भागना पड़ा, जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुँचे भाजपा प्रत्याशी ने कहा कि मामले में जो भी लोग आरोपी हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो आपको हम बताते चले कि रायबरेली में चौथे चरण में मतदान होना है, जो कि 23 फरवरी यानी कि कल होगा। इसको लेकर लगातार सभी पार्टियाँ जनता को अपने खेमे में लाने की कोशिश कर रही हैं, जबकि कल शाम 6 बजे प्रचार थम चुका है। इसी दौरान पुलिस ने चेकिंग के दौरान सपा प्रत्याशी के काफिले से शराब की बोतलें समेत कुछ नकदी भी बरामद की। तो वहीं हम आपको बता दें कि रायबरेली में 23 फरवरी को चुनाव होने हैं, जिसको लेकर सभी पार्टियाँ लगातार डोर टू डोर कैंपेन और जनता के बीच जाकर अपनी उपलब्धियाँ गिना रही हैं। वहीं 23 फरवरी को चुनाव होने हैं, जिसको लेकर कल देर शाम प्रचार प्रसार थम गया है। वहीं इस दौरान रायबरेली में चेकिंग के दौरान पुलिस को सपा प्रत्याशी की गाड़ी से शराब और पैसा बरामद हुआ, जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुँच गए भाजपा प्रत्याशी। इस दौरान उन्होंने कहा कि इस आरोप में जो भी आरोपी लिप्त पाया जाएगा उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो हम आपको बताते चले कि ये कार्रवाई रायबरेली में सपा प्रत्याशी पर की गई है, जहाँ उन पर ऐसा आरोप लगाया गया है कि वो गाँव में जाकर लोगों को शराब की बोतलें और नकदी बांट रहे थे, जिसका ग्रामीणों ने विरोध किया। विधानसभा चुनाव में चौथे चरण का चुनाव 23 फरवरी को होना है। चौथे चरण के सभी पार्टियों के प्रत्याशी जोरों शोरों से अपना चुनाव प्रचार करने में लगे हुए हैं, जबकि देर शाम 6 बजे चुनावी प्रचार का शोर भी थम गया है। तो वहीं लखनऊ कैंट के भाजपा प्रत्याशी ब्रजेश पाठक द्वारा रोड शो किया गया। लखनऊ के श्रृंगार नगर से चारबाग तक इस रोड शो का आयोजन किया गया था। इस रोड शो में भारी संख्या में भाजपा के कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। तो आपको बता दें कि चौथे चरण का चुनावी शोर कल देर शाम थम चुका है, जिससे पहले सभी पार्टी के प्रत्याशियों ने रोड शो जनसंपर्क के माध्यम से जनता को अपने खेमे में लाने का प्रयास किया। इसी दौरान लखनऊ कैंट के प्रत्याशी ब्रजेश पाठक ने भी रोड शो किया। इस दौरान रोड शो में लोगों का भारी हुजूम देखने को मिला।
तो तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि इस रोड शो में लोगों की संख्या कितनी ज्यादा है।